बज़ार भाई मुझे वेब डिवेलबमें नहीं आती है मैं अपना पर्ट्फोलियो कैसे बनाऊं मैं अपने पॉर्ट्फोलियो की वेब साइट कहां से बनाऊं किस तरह से बनाऊं यह इस तरह के सवाल मुझसे अक्सर पूछे जाते हैं तो आज मैं आपको बटाऊंगा अपना पॉर्ट्फोलियो कैसे बना सकते हो वेरी इजली इन 10 मिनस और 20 मिनस अज सलाम अलेकूं मैं नेम इट वजार करी मैं वेलकम तो रेमोट करो बैक इन 2012 जब मैं न्यूटा इंडर्स्ट्री में अजा मोबाइल डिवलपमर अपनी एंट्री कर रहा था तो उस टाइम पर भी मैंने अपना एक पॉर्ट्फोलियो बनाया था और वह पॉर्ट्फोलियो कोई फैंसी किसम की वेबसाइड नहीं थी वह पॉर्ट्फोलियो एक गूगल का डाक्यूमेंट था जिसके अंदर मै मैंने गूगल ड्राइब के उपर अप्लोड कर दिया और अपनी सीवी में उसकी बड़ी वाली यूर्ल डाल दियू मुझे उस टाइम पर ये भी नहीं पता था कि मैं कोई बिटली याइसरा का कोई सर्विस यूज करके इस यूर्ल को शॉट कर सकता हूं I was very naive I was very new but I still managed to create a portfolio और जब मैं interview में जाता था real interviews में तो वहां पर मैं उस पूरे document की printed color printed copy लेके जाता था और जैसे model सोते हैं आपने फोटो दिखाते हैं table के उपर तो मैंने वो सारा portfolio table पर आके रख लेता था और interviewer को बोलता था let's talk about this तो यह जब भी मैं सुनता हूं किसी student है कोई भी मुझसे बात कर रहा हो तो बोलता है कि वजयार भाई मैं portfolio कैसे बनाऊ I get very very surprised in fact shock कि आजकल तो portfolio बनाना बहुत असान हो गया है यह तो उस time पे मसला था फिर भी आपको कुछ करना पड़ा there is a misconception के portfolio एक advanced किसम की website होनी चाहिए responsive भी होनी चाहिए उसमें आपक blog भी चल रहा हो उसके उपर नहीं portfolio is just your online presence के online existence है आपकी के भाई this is me I do mobile development and यह मेरा existing काम है contact me on this email address I am looking for mobile developer opportunities thank you bye-bye this is the purpose of portfolio simple simple कोई fancy चीज नहीं चाहिए आप अभी कैसे बना सकते हैं अभी बहुत आसान है there is no money involved ठीक है पहले तो firebase आ गया है hosting के लिए github pages आ गया है netlify आ गया है और इस सारा से बहुत सारे आपको मिल जाएंगे top three main है अगर इन में भी आप अपने portfolio को static website को upload करते हो तो आपकी वो बजातकरीम.com free hostate है आज तक firebase के ओपर मैं सिर्फ domain के पैसे देता हूं हर साल जो के कुछ भी नहीं है अब इन website के ओपर आप freely host कर सकते हो अब कुछ लोग कहते हैं your first name last name.com होनी चाहिए website नहीं नहीं होनी चाहिए it doesn't matter अगर है तो अच्छा है you are putting your personal brand अगर your name.netlify.io भी ह तो भी it works at the end recruiters को portfolio चाहिए recruiters को को URL चाहिए आपका काम देखने के लिए domain matter नहीं करता हो उसका के domain क्या है तो लेकिन फिर भी अगर आप domain ले ले लेते हो तो फिर firebase के साथ netlify और इनके साथ connect करना बला आसान है और आप सिर्फ domain के पैसे दे रहे होंगे बाकी सारा जो है वो आपको free of charge लगेगा अब इनकी website कैसे बनेगी development कैसे होगी यह इसके उपर आते हैं development के लिए जैसे हम wordpress यूज करते हैं आप even wordpress में भी अपनी portfolio बना सकते हो तो wordpress लिए cms वहाँ पे आपको को टेक्निकल काम करने की ज़रूवत नहीं होती इसी तरह से static websites के लिए भी most popular हैं वो है guessby, jackal, hugo मेरा favorite hugo है इन सब में different किसम के themes पड़े हुए हैं internet के उपर और उनमे portfolio वाली भी हैं e-commerce की भी हैं तरह सी सारी themes हैं कोई भी एक theme उठाओ और उसके उपर अपनी data डालो और पूरा जो data उटा है आपका वो सारा markdown में लगेगा markdown is a very easy language जो के आप 5 मिन सीख सकते हो इसमें कुछ नहीं है और अगर सीखना नहीं भी जाते हैं तो vs code हो गया और इस तरह के जो भी आईडी रहे हैं वो markdown को support करती है github भी markdown को support करता है तो आपको preview दे देंगे तो you can write like normal and then voila even google docs भी अब markdown को support करता है आप सिर्फ markdown में लिखोगे ये जो framework हैं एक html css की website में और फिर वो html css की website आप host कर सकते हो firebase, Netlify और github pages के ओपर ठीक है maybe I'll create a tutorial on this in future but for now let's stick to the conversation आप portfolio कैसे बनाना है ये तो समझ आ गई लेकिन यहां पर एक बात आप और जहन में रखें कि ये जितनी भी markdown की static website होती है इन में कोई database नहीं होता, इन में आप search query नहीं लगा सकते, इन में आप e-commerce या इस तरह की dynamic functionality नहीं चला सकते, these are simple html css pages, static pages, जिन में हम hardcore कर रहे हैं, इस button पे click करें तो यहां जाएगा, उस button पे click करें तो यह वाला page खुलेगा, जैसे एक normal student initially html css सीख रहा होता है तो उस फरक सरफ यह है कि यह website अब आप नहीं बना रहे हैं, यह website आप markdown में लिख रहे हैं और यह जो framework हैं Hugo और यह यह आपकी website को convert करके आपको html css के pages बना कर दे रहा हैं, तो this makes things a lot easier for you, मैं जितनी भी websites new बनाता हूं, वो सारी Hugo में बनाता हूं, मेरी scholarship की website Hugo में है, मेरी अपनी वजाद करींदर काम, Hugo पर है, और इस तरह के और भी कुछ ideas हैं जिनके पर मैं काम कर रहा हूं, सारे की website है, Hugo में बनाता हूं, इस very easy, firebase पर डाल दिया, खटम होगी, बार में domain ले लिया, और को connect कर दिया, वो भी पांच बनर का काम होता है, तो it's very easy, एक और चीज, जो अक् जारा से जारा GitHub के इत्रास हैं, developer portfolio is focused on creating a website for developers, अब ये netlify ready repository है, तो you can instantly deploy it on netlify, और आपको वही netlify.ios तरह का कोई domain मिलेगा, और मज़े की बात ये है, कि आप इस website में तकरीबन सारी जिर्याइड कर सकते हैं, इसमें आपको ये दिखायागा के education कैसे करते हैं, आपके job experiences कैस कैसे हैं, medium articles कैसे हैं, podcast है, तो वो कैसे हैं, आपके skills कौन-कौन से हैं, आपके वो project जो GitHub के ओपर नहीं है, big projects हैं, वो कैसे हैं, आप अपना blog add करो, आप अपना contact information, CV, अपनी picture, कौन-कौन से technology के ओपर काम किया है, ये सारा, आप very responsive किसम की website में आप add कर सकते हो, within 20 to 30 minutes, and this is completely free So, thank you Saad Pasta for creating this amazing amazing repository, मैं ये पिचले एक दे साल से एक तनी रिकमन कर रहा हूं आपने students को, so you have made a lot easier for it, so thank you for your good work Hi everybody, my name is Saad Pasta, I am the creator of an open source project called DevilPortfolio, DevilPortfolio is a project that helps you create easily and very easy, with a lot of ease, it has over 5000 stars on GitHub, and it has helped thousands and thousands of developers to create their own portfolio So, let me introduce a bit about myself, my name is Saad Pasta, I am a senior software engineer at a fintech company in Pakistan called Saadapay, I've been there for around 4 years I have been building for open source for quite a while, I have built open source project, I have built SaaS product, I have recently built a Chrome extension also So, I love creating things and open source is one of the things and DevilPortfolio was one of the main things that I created and that trended worldwide Actually, it trended on Reddit, it trended on Twitter, everywhere, it is one of the most impactful open source projects from Pakistan So, the thing why I created DevilPortfolio, so I think it was for my own use, actually I wanted to showcase my abilities, my work on a website So, I created a portfolio, and I published it on LinkedIn, so everyone loved it, so people were like, oh, we can get this portfolio template, all that So, I said, okay, I'll open sources, I'll just open sources and put it on GitHub, and I open source a template, and that there was this But one thing I did was, I posted it also on Reddit, and there it actually boomed, it had like 500 uploads, and it actually got trended on Reddit, everywhere So, from there, the people start coming in, people start recommending, and this has been like all recommended by big, big YouTubers also Like with millions of subscribers, and then the stars started pouring in So, basically, then a lot of contributors actually came in, there are, I'm not sure, right, right now There are 100 plus contributors at DevilPortfolio that has contributed around like in 4 to 5 years So, there are a lot of contributors to it, actually, and that have actually helped the project grow a lot And the achievement of DevilPortfolio is like I would just say that it has more than 5,000 stars, it's one of the big achievements It has trended two times on GitHub, that's one of the achievements, and the one thing is like It is the most impactful project I have seen a lot of people come to me, oh, Saad, I use your portfolio and got a job Oh, Saad, I'm using your portfolio, people from India, Pakistan, people worldwide Even like IBM senior engineers, even aircraft engineers People, like people from all domains, not just software engineering It's just amazing to see that just a small portfolio project has so much impact on people So, that's just amazing And how many people have used the project? I think it must be in thousands of people, I don't know I used to keep a list of, whenever I see the people, these people are using my portfolio But I stopped keeping lists because a list gives so much But I would say tens of thousands of people So, if you just search the portfolio, you will get a list of people using it On Google, actually So, it's like, it's amazing Yeah, and how the portfolio has helped me, I would say It's like, I got a job due to that People actually, when you come to GitHub and people see your project People see you, or your GitHub Actually, it's like that But they see, oh, this guy has done some impactful work I got my job as I think due to that reason Because I think John actually saw my GitHub and approached me on LinkedIn So, I think it really helped me grow in my career Whenever I say something and look at my GitHub They see, oh my god, this guy has like a project that I have 5,000 stars It's a very small project Like, it's just a template But giving a template have 5,000 means it's a big thing But yeah, it has helped me a lot in my career And thank you so much, guys Thank you Have a nice day Finally, today you will understand how to make your portfolio For your online existence And for your jobs apply to your job And like, share, subscribe Thank you for watching this video Tell us in the comments Share your portfolio I would love to see all of your portfolios So, thank you Bye-bye Bye-bye